Hi twelfties, welcome to Easy Way Commerce Classes. मैं हूं तबिता और गाइस आज की इस वीडियो में हम अपने गरीबी यानी कि poverty chapter को आगे बढ़ाएंगे और आज हम उसके कारण पढ़ेंगे कि हमारे देश में जो गरीबी है उसके क्या मुख्य कारण रहे हैं। तो गाइस अगर आप चैनल पर फर्स्ट टाइम आए हो और अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो बहुत गलत बात है, जल्दी से सब्सक्राइब करो और आप अपने डाउट्स मेरे साथ इंस्टाग्राम पर शेयर कर सकते हो, पूछ सकते हो या फिर youtube पर कमेंट के थ्रू। तो सबसे पहले गाइस क्या गरीबी के कारण थे हमारे देश में? तो सबसे पहला जो मुख्य कारण हमें आसपास नजर आता है that is population explosion. जो पॉपुलेशन एक इतनी तीव्र गति से, इतनी तेज गति से बढ़ रही है, उससे गरीबी होना बड़ा ही लाजमी है। जब एक अमाउंट ऑफ इनकम चार लोगों में आती है, वही इनकम आठ लोगों में और बारह लोगों के परिवार में आएगी तो सबको बहुत थोड़ा-थोड़ा हिस्सा मिलता है। तो गरीबी होना लाजमी है, सबकी इच्छाएं पूरी नहीं होंगी। तो पॉपुलेशन एक्सप्लोजन जो है वो मेन, अ, गाइस रीज़न है गरीबी का हमारे देश में। आपने देखा होगा कि कितने सारे इस समय पर लॉ एंड ऑर्डर आ रहे हैं कि भाई दो बच्चे ही होने चाहिए, दो से ज़्यादा नहीं होने चाहिए। तो ये क्यों करा जा रहा है? क्योंकि कहीं ना कहीं ये डायरेक्ट वे में गरीबी लेके आता है। आप बहुत सारे बच्चों को रोड पर देखते हो गाइस भीख मांगते हुए, खाना नहीं मिलता उन लोगों को, बहुत सारे। तो इतने सारे बच्चे उन लोगों ने पैदा तो करे हैं ना। तो population explosion is the main reason कि गरीबी उससे आती आती है। सेकेंड गाइस है low level of economic development. चलो ब-, लोगों से गलती हो ही रही थी, लेकिन यहाँ पर हमारी सरकार में भी थोड़ी सी कमियां थी कि भाई इकोनॉमिक डेवलपमेंट जितनी होनी चाहिए वो नहीं हो रही थी। आप अपने देश को दूसरे देशों के साथ जब कंपेयर करते हो तो हम, मैं अपने देश की कभी बुराई नहीं कर रही गाइस, लेकिन कहीं ना कहीं हमारी इकोनॉमिक डेवलपमेंट स्लो है। यानी कि अगर आप अपने आप को चाइना से, सिंगापुर से, जापान से कंपेयर करोगे तो टेक्नोलॉजी वाइज हमारी जो डेवलपमेंट है वो थोड़ी कम है, है ना, जिसे हमें एक्सेप्ट करना चाहिए हंस के कि हाँ भाई कम है तो है, उसमें कोई शर्मिंदगी की बात नहीं है। So low level of economic development भी कहीं ना कहीं रीज़न है जिससे भाई यहाँ पे डेवलपमेंट नहीं होगा तो लोगों को रोज़गार नहीं मिलेगा, रोज़गार नहीं मिलेगा तो लोग बेरोज़गार रहेंगे और गरीबी आएगी। तो वो भी एक मेन मुद्दा है। थर्ड है गाइस इनइक्वालिटी ऑफ इनकम। ये तो बहुत बड़ा गाइस, गाइस रीज़न है इनइक्वालिटी ऑफ इनकम। किसी को बहुत ज़्यादा इनकम मिलती है और किसी को बहुत कम इनकम मिलती है, जो सबसे बड़ा रीज़न है। अगर आप फिल्म स्टार की सैलरीज की बात करोगे, चार करोड़, पाँच करोड़, छः करोड़ एक फिल्म के ब-, उनको मिलते हैं, जबकि वहीं अगर आप डॉक्टर्स की, लॉयर्स की, टीचर्स की बात करोगे तो उनकी सैलरी का डिफरेंस बहुत ज़्यादा है। तो ये क्या है, इनइक्वालिटी ऑफ इनकम डिस्ट्रीब्यूशन होता है, जिसकी वजह से जो लिमिटेड नंबर ऑफ पीपल के पास सबसे ज़्यादा इनकम रहती है और लार्ज नंबर ऑफ पीपल के पास बहुत कम इनकम का हिस्सा आता है देश की, तो जिसकी वजह से ऑफकोर्स गरीबी आती है।
फोर्थ है guys poor state of agriculture. हमारे देश की आधी से ज़्यादा जनसंख्या किस पर डिपेंड है? एग्रीकल्चर सेक्टर पे। और एग्रीकल्चर सेक्टर क्या हो रखा है? स्थिर है, कोई डेवलपमेंट नहीं हो रही है, कोई ज़्यादा टेक्नोलॉजी अपग्रेडेशन उसमें नहीं हो रही है। मॉडर्न टेक्निक्स आई है, पहले के मुताबिक काफ़ी आई हैं, लेकिन उसका जो जिस लेवल पे एग्रीकल्चर को पहुंचना चाहिए था उस लेवल पर नहीं पहुंचा है, जिसकी वजह से जो जनसंख्या उस पर डिपेंड है वो उतना अर्न नहीं कर पा रहे हैं। अभी भी आप देखोगे किसान आंदोलन चल रहा है, लोग बैठे हैं धरने पर। There are many many problems in agriculture sector, ठीक है, जिन्हें ठीक करना फ़र्ज़ है, नहीं तो गरीबी और बढ़ती जाएगी। उसके बाद है गाइस हाई इलिटरेसी रेट। सबसे बड़ा रीज़न गाइस अनपढ़ता। अगर अनपढ़ होंगे तो समझ थोड़ी सी तो कमी रहेगी। मैं ये नहीं कहती कि अनपढ़ लोगों में समझ नहीं होती, अनपढ़ लोगों में भी समझ होती है, क्योंकि भगवान ने बुद्धि सबको सेम दी है, दिमाग सबको सेम दे के भेजा है। लेकिन काफ़ी सारे अनपढ़ लोग जो इस चीज़ पर विश्वास रखते हैं कि बच्चे ज़्यादा होने चाहिए, ज़्यादा बच्चे होंगे तो ज़्यादा कमाई होगी, तो ये सब चीज़ें कहीं ना कहीं अनपढ़ता की निशानी कहला जाती है। तो गाइज इलिटरेसी अगर होती है तो आप कहीं अच्छी जगह पर जॉब नहीं कर पाते हो, आपको अच्छा सैलरी पैकेज नहीं मिलेगा, लेबर क्लास हम काम करेंगे फिर उस समय पर, तो वो भी गरीबी का एक मुख्य कारण है। फिर है हाई लेवल ऑफ अनएम्प्लॉयमेंट। भाई अगर पढ़े लिखे नहीं है, जॉब नहीं मिल रही, तो अगर हम बेरोजगार हैं तो भी तो गरीबी आएगी ना। बेरोजगार होने का मतलब है नो इनकम। जब इनकम नहीं होगी तो गरीबी आना ऑटोमेटिकली है। अगर आपका फाइनेंशियल कहीं से साधन खत्म होता है तो गरीबी आती है। इसीलिए कहते हैं कि फाइनेंशियल जो रिसोर्सेज हैं, फाइनेंशियल सोर्स है या फाइनेंशियल जो हमारे सामने लाइन है, हमें उन्हें बढ़ाना चाहिए, ना कि ख़त्म करना चाहिए। सो, अगर अनएम्प्लॉयमेंट होगी तो गरीबी आनी निश्चित है गाइस, जो कि आप अभी देखो ना कोविड नाइन्टीन के सिचुएशन के बाद कितने लोग हैं जो बेरोज़गार हुए हैं और उनको कितना फाइनेंशियल क्राइसिस फेस करना पड़ रहा है। उसके बाद है guys high level of indebtedness. Indebtedness का मतलब होता है कि ऋण में, ऋण बोले तो कर्जे में डूबते चले जाना, ठीक है, कर्जे में डूब जाते हैं, क्योंकि जब भी गाइस पैसा नहीं होता तो इंसान कर्जा लेता है high level high interest rate पर, और वो इंटरेस्ट रेट जब नहीं चुकाया जाता तो फिर और कर्जा लिया जाता है उसको चुकाने के लिए, और इस तरीके से वो कर्जों में डूबता चला जाता है एक इंसान। तो इसे एक तरीके से जाल भी कहा जाता है गरीबी का, जब हम कर्जों में ही डूबते चले जाते हैं। तो ये थे गाइस गरीबी के कारण, जो कि बहुत कॉमन से हैं और आप लोगों को आई होप समझ भी आए होंगे, क्योंकि ये सारी चीज़ें हमारे नॉर्मल लाइफ में हम देखते हुए चल रहे हैं। इसके बाद गाइस काफ़ी सारे छोटे छोटे पॉइंट्स हैं जो हमें MCQs में हमसे पूछे जाते हैं। First is head count ratio किसे कहते हैं?
तो गाइस जितने लोग poverty लाइन के नीचे हैं डिवाइडेड बाय टोटल पॉपुलेशन, तो इसे कैलकुलेशन, इस कैलकुलेशन को हम हेड काउंट रेशो कहते हैं, जिसमें number of people below the poverty line, जो गरीबी रेखा से नीचे है, डिवाइडेड बाय टोटल पॉपुलेशन, उसे हेड काउंट रेशो कहा जाता है। सेकेंड चीज़ guys, NSSO, national sample survey, ठीक है। अब इसमें poverty डेटा ये लोग कलेक्ट करते हैं, लेकिन कौन पब्लिश करता है? हमारा प्लानिंग कमीशन इसे पब्लिश करता है। उसके बाद है गाइस हम लोगों का डेटा कि भाई बिलो poverty लाइन कितने लोग थे, तो 1973 टू 74 55% लोग थे जो बिलो poverty लाइन थे। 2011 से 12 में आते आते 22% गाइस बिलो poverty लाइन जनसंख्या हमारी रह गई थी। और अगर बात करें कि रूरल एरियाज में कितने गरीब थे, तो गाइस 80% गरीब 1973-74 में 80% गरीब जो थे वो रूरल एरियाज में थे और 20% गरीब अर्बन एरियाज में थे। जबकि 2011-12 में ये ज़्यादा आंकड़ा चेंज नहीं हुआ, 3/4 बोले तो 75% जनसंख्या अभी भी रूरल एरियाज यानी कि गाँवों में पाई जाती है गरीबों की, और 1/4 जनसंख्या हमारी यानी कि 25% हमारी शहरों में पाई जाती है। तो ये डेटा है गाइस जो कि आपको पता होना चाहिए, बहुत वन मार्क के MCQs में पूछा जाता है, तो ये नंबर्स, ये डेटा आपको पता होना चाहिए। आई होप गाइस आपको ये पार्ट समझ आया होगा। और गाइस एक चीज़ मुख्य बताती हूँ कि इस जो गरीबी लाने में कहीं ना कहीं ब्रिटिश का बहुत बड़ा हाथ रहा था कि उन्होंने हमारी इकॉनमी को एक तरीके से बर्बाद कर दिया था, हमारे एग्रीकल्चर सेक्टर को बर्बाद कर दिया था। तो जो बुक में हमारे बताया गया है इस चीज़ को कि ब्रिटिश गवर्नमेंट का क्या रोल था, तो गाइस ज़रूर पढ़ना इस चीज़ को। ब्रिटिश गवर्नमेंट का एक मुख्य रोल रहा था क्योंकि उन्होंने यहाँ से सबसे पहले डी इंडस्ट्रियलाइजेशन करा था, यहाँ से इंडस्ट्रीज़ ख़त्म करी, हमारे यहाँ से कच्चा माल ले जाके अपने वहाँ बनाते थे और फिर हमें महंगे दामों पर बेचते थे, ठीक है। दूसरा, उन्होंने एग्रीकल्चर सेक्टर पे बिल्कुल भी ध्यान नहीं दिया, जबकि उन्हें पता था कि हमारी 75 से 80% जनसंख्या एग्रीकल्चर सेक्टर पे थी, उन्होंने नहीं ध्यान दिया। तीसरा गाइस जो उन्होंने था कि वो हमारे जो भी फूड ग्रेन्स होते थे, खाद्य पदार्थ होते थे गाइस, वो उन्हें एक्सपोर्ट कर देते थे, जबकि उन्हें पता था कि यहाँ पे सूखा पड़ रहा है, यहाँ पर कितने लाख लोग एक टाइम पीरियड में मर गए थे, जिसकी वजह से खाना ना मिलने की वजह से, ड्रॉट की वजह से, फेमिन्स की वजह से कि यहाँ पे सूखा पड़ा था, और वो लोग हमारे यहाँ से एक्सपोर्ट करके ले जाते थे अपने देश में, बाहर एक्सपोर्ट कर देते थे। तो इसमें ब्रिटिश गवर्नमेंट का भी एक बहुत अहम भूमिका रही है। सो, हमें पता होनी चाहिए गाइस, जब भी हम ये चीज़ें पढ़ते हैं कि ब्रिटिश गवर्नमेंट भी poverty लाने में उनकी एक अहम भूमिका रही जब उन्होंने हम लोगों पर राज किया। आई होप गाइस आपको ये चीज़ें समझ आई होंगी, पता चली होंगी, और अगर अच्छी लगी है, पता चली है तो इस वीडियो को ज़रूर लाइक करना, और बस थैंक यू।